और मैं उस दिन वहाँ पर था तब मैंने फोन किया था तो नम्भियार जी उस दिन अकेले ही थे लेकिन मैंने कहा था कि मैं पहुच चुका हूँ लेकिन जिस दिन हम सवेरे स्टाथ तारिक को आयोध्या में पहुचे उसी दिन हमारा दर्शन होगा नहीं होगा यह हमें पता पानी था लेकिन जब मैं वहां पर पहुचा और देखा कि भीड बहुत ही नार्मल थी आप यकीन नहीं करेंगे राजी जी मैं करीवन 15-20 मिनिट के अंदर राम लला के गर्ब ग्रोव में पहुच गया था और मेरे नसीब से भागे से मेरे वहां पर आर्टी शुरू थी और शुरू उनके कारण 20-25 मिनिट हमको बहुत नदिक से सामने से दर्शन हुए हम वही पर खड़े थे रोमाश था रोमाश था आख में पानी था यानि आपसे जूट क्यों कहूं मैं आख में पानी था कि जो संगर्शम ने इतनी सालों का किया उसको मैं आज सामने देख रहा तो यह मेरा योक्ता और बहुत रोमाश ची यानि हम देखे आयुध्या में जितने सारे लोग आये थे साब घोष्टनाय राम नाम का जब चल रहा था कोईजय स्री राम की घोष्टनाय दे रहा है वहाँ पर मैंने देखा सारे घरों की डिजाइन एक जैसी बनी हुई है प जिन देका